Hey everyone, अस्सलाम वालेकुम। Hope so you all are fine, I am good as well. Again मैं आ गई हूँ आप लोगों के पास एक न्यू वीडियो लेके। Today video is again a product review video. आजकल मैं अगेन यूट्यूब पे काफ़ी ज़्यादा एक्टिव रहने की कोशिश कर रही हूँ, इसलिए मुझे अपनी इस वीडियो पे बहुत सारे कमेंट्स चाहिए। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। So let's come to the point. आज हम रिव्यू करने वाले हैं एक फेस वॉश का। Nowadays I am playing with different product और मुझे आजकल CONATURAL के नाम से एक कंपनी है, इनकी प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट कर रही है, इसलिए आज की जो हमारी वीडियो है इसमें हम जिस फेस वॉश का रिव्यू करने वाले हैं वो भी CONATURAL का फेस वॉश है। CONATURAL का vitamin C face wash मैं यूज़ कर रही हूँ, प्लस मैं इनका शैम्पू भी यूज़ कर रही हूँ, उसका भी मैं रिव्यू दूंगी। लेकिन आज हम रिव्यू करने वाले हैं CONATURAL के vitamin C face wash का। मेरी जो स्किन टाइप है वो ड्राई स्किन है, इस पे फेस वॉश बहुत कम सूट करते हैं, इसलिए मैं फेस वॉश परचेज़ भी काफ़ी कम करती हूँ, बहुत ही कम लेती होती हूँ मैं फेस वॉश। क्लिनसिंग वगैरह इन चीज़ों पे मेरा ज़्यादा जोर होता है। बट CONATURAL एक पाकिस्तानी ब्रांड है जिनकी ऑर्गेनिक प्रोडक्ट होती है। कंपनी क्लेम करती है कि इनकी प्रोडक्ट पैराबीन और सल्फेट फ्री होती है, इनकी प्रोडक्ट में टॉक्सिन्स वगैरह नहीं होते, इनकी जो प्रोडक्ट है वो रीज़नेबल भी होती है। इनका पेज है, यहाँ से आप इनके प्रोडक्ट को मंगवा सकते हैं। ये हेयर केयर और स्किन केयर के प्रोडक्ट सेल करते हैं। इनकी वेबसाइट और इंस्टाग्राम पेज दोनों के हैंडल्स मैं आपको नीचे सब्सक्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। अब बात करते हैं इनके फेस वॉश की। इनके फेस वॉश की पैकेजिंग आपके सामने है, बहुत ही क्यूट पैकेजिंग के साथ है। इस पे लिखा हुआ है CONATURAL vitamin C face wash, vitamin C and mulberry brighten the skin for a natural glow. ये फेस वॉश इज सल्फेट और पैराबीन फ्री है। ये फेस वॉश आपको दो पैकेजिंग में मिलेगा, एक आपको 150 एम एल का ट्यूब मिलेगा और ये वाला जो है ये 60 एम एल का ट्यूब है। इस पे लिखा हुआ है कि आपका पीएच लेवल बैलेंस्ड रहेगा। इसकी बैक साइड पे इसके बेनिफिट्स, यूजेस, इंग्रेडिएंट्स वगैरह सब कुछ मेंशन है। ये ट्यूब के फॉर्म में आपको मिलता है, इसके अंदर जेल फॉर्म में आपको फेस वॉश मिलेगा। इस फेस वॉश में कोई आर्टिफिशियल कलर मिक्स नहीं है। अगर आप फेस वॉश लेते हैं 150 एम एल वाला तो आपको 1000 समथिंग का पड़ेगा। ये 160 एम एल का है, ये मुझे 550 रुपीज़ का पड़ा था। अब बात कर लेते हैं जी इसके रिजल्ट्स की। मोस्ट कॉमनली जो ड्राई स्किन वाले लोग होते हैं उनका फेस वॉश मिलना थोड़ा मुश्किल होता है, फेस वॉश उन्हें कम ही सूट करते हैं। मेरी अपनी जो स्किन है वो ड्राई है, बहुत ही कम फेस वॉशेस है जो कि मेरी स्किन पे सूट करते हैं। इसके अंदर मौजूद है विटामिन सी जो कि बग़ैर किसी शक के हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। मैंने इस फेस वॉश को काफ़ी यूज़ किया है। ये मैंने इसलिए छोटा वाला मंगवाया है क्योंकि मैंने टी ट्री वाला भी यूज़ किया है CONATURAL का, रोज़मेरी भी यूज़ करना है और जितने भी इसके फेस वॉशेस है वो सारे मैं लेकर आई हुई हूँ और इंशाल्लाह उन सब के मैं वन बाय वन करके रिव्यू दूंगी। फ़िलहाल मैंने विटामिन सी वाला यूज़ किया है फेस वॉश और इसके मुझे बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिले हैं। जेल टाइप स्ट्रक्चर में है, अच्छा फोम भी बनाता है, आपकी स्किन को ड्राई नहीं करता, जबकि मेरी स्किन फेस वॉश से बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाने वाली स्किन है। कोई भी आर्टिफिशियल कलर इसके अंदर एडिट नहीं है। इसकी जो फ्रेगरेंस है वो बिल्कुल ऑरेंजेस वाली है। बहुत ही प्यारी पैकेजिंग के साथ साथ इसने मेरी स्किन पे बहुत अच्छे से वर्क किया है। आ, सबसे बड़ी बात ये सल्फेट पैराबिन फ्री है। कुछ हद तक एक्ने को भी ख़त्म करता है। दिन में सिर्फ एक बार यूज़ करें अगर ड्राई स्किन वाले हैं। अगर ऑयली स्किन वाले हैं तो दिन में दो बार इस्तेमाल कर सकते हैं। मर्द औरतें दोनों ही इस्तेमाल कर सकती हैं। अच्छे से आपकी स्किन को क्लीन करता है, बहुत ज़्यादा ड्राई पैची नहीं कर देता आपकी स्किन को, अच्छे से डीप क्लीनिंग करता है आपकी स्किन की। इसे यूज़ कर लेने के बाद थोड़ा सा ग्लो भी आता है आपके फेस पे। सो या मेरी तरफ से इस फेस वॉश को येस है, आप ले सकते हैं। सस्ता भी है, प्लस जो है काम भी अच्छे से करता है। If you are looking for a good face wash तो आप ये वाला फेस वॉश ख़रीद सकते हैं, CONATURAL का vitamin C face wash. और मैं आपको CONATURAL के किस प्रोडक्ट का रिव्यू दूं मुझे कमेंट एरिया में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अपनी राय कमेंट एरिया में मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। खुदा हाफिज़।